हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Comics Times में। और आज हम शुरू कर रहे थे Crookbond की कॉमिक्स, Crookbond aur aadamkhor Badshah। इसका पहला पेज आप देख सकते हैं दोस्तों। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें दोस्तों। चलिए शुरू करते हैं। एक दिन मोटू को बॉन्ड ने एक काम के सिलसिले में पास के एक शहर चंदन नगर भेज भेजा। वहाँ से लौटते लौटते मोटू को रात हो गई और मार्ग में मूसलाधार बारिश भी होने लगी। बारिश से बचने की आसपास और कोई जगह नहीं, उस रोशनी वाले स्थान पर ही जाकर शरण लेता हूँ। मोटू जब उस टूटे फूटे मकान के भीतर पहुँचा जहाँ रोशनी हो रही थी तो वहाँ चार बदमाश बदमाश किस्म के व्यक्ति मिले जो खा पी रहे थे। लो मित्र, तुम भी पियो। नहीं, मैं सिगरेट शराब कुछ नहीं पीता। तो लो मुर्गा की टांग खाओ और मौज लो। अरे नहीं भाई, रहने दो। परंतु उनके ज़बरदस्ती करने पर मोटू ने जैसे ही वह लोग पीस खाया, वो लेग पीस खाया, वो बेहोश हो गया। बन गया काम। अब यहाँ से जल्दी से सामान समेटो, बारिश के हल्का पड़ते ही हम यहाँ से निकल चलेंगे। वे लोग मोटू को अपने बॉस के पास ले गए। कहा, कौन हो तुम लोग और मुझसे क्या चाहते हो? हा हा हा, मेरा नाम नागोदे है और मैं तुम्हें पोला टापू भेजूंगा। तुम तुम जैसे उष्ट पुष्ट व्यक्ति का मांस खाकर पोला टापू का सरदार डम डम बहुत खुश होगा। बॉस की बात सुनकर मोटू फिर बेहोश हो गया। फिर उसे होश की फिर उसे बेहोशी की ही अवस्था में एक ऐसे कैद खाने में डाल दिया गया जहां और भी लोग कैद थे। उधर कुक कुकबरान मोटू के रहस्यमय तरीके से लापता होने पर धमाका सिंह और कलावती से भी अधिक परेशान था और वह सुबह से शाम तक मोटू की तलाश में सड़क नापते फिर रहा था। मोटू के गुम होने की रिपोर्ट उसने थाने में भी लिखवा दी थी। दो तीन बीते दो दिन दो तीन दिन बीतने पर भी जब मोटू का कुछ पता नहीं चला तो वह पुनः उस सड़क पर खोजबीन करने निकला जहां मोटू चंदन नगर के लिए गया था। वह मार्ग में एक टूटा फूटा मकान देखकर वह उस मकान में जा पहुंचा और इन पद चिन्हों और टायरों के निशान को देखकर लगता है कि कुछ दिन पहले यहाँ कुछ व्यक्ति जरूर आए थे। छानबीन करने पर बॉन्ड को न केवल मोटू की मोटरसाइकिल मिल गई बल्कि एक स्थान पर रात को प्रयोग में लाई जाने वाली लैंप, शराब की टूटी बोतल और टूटे फूटे गिलास व प्लेट भी मिली। हम्म तो इसका मतलब यह हुआ कि मोटू का कुछ लोगों ने जबरदस्ती अपहरण कर लिया है। बॉन्ड ने इंस्पेक्टर पटाखा सिंह से संपर्क किया। फिर दो दिन बाद जब बॉन्ड मनमौजी के साथ पटाखा सिंह से मिलने पुलिस स्टेशन पहुंचा तो उसने उसे एक सूची दी। बॉन्ड बेटे, यह उन लोगों की सूची है जो मोटू की तरह ही रहस्यमय तरीके से तरीके से हाल ही में गायब हुए हैं। ओह।
वह सूची जेब में डालकर बॉन्ड पटाखा सिंह से विदा लेकर अपनी अपनी मोटरसाइकिल पर सवार हो उन लोगों के घर वालों से मिलने चल पड़ा जो मोटू की ही तरह अपने घर से लापता हुए थे। कू कू, चिंता मत कर मनमौजी, मुझे पूरा विश्वास है कि इन गायब हुए लोगों के घर वालों से मिलने के पश्चात हमें उन लोगों का कुछ न कुछ अवश्य पता चल जाएगा जिन्होंने मोटू का अपहरण किया है। दोस्त, यहाँ तक कि कहानी का गत Crookbond और मोटू का अपहरण में पढ़ चुके हैं, अब आगे पढ़ें। बॉन्ड एक एक कर लापता हुए लोगों के घर वालों से मिला, लेकिन उसे अपहरणकर्ताओं तक पहुँचने का कोई मार्ग नहीं मिला। मुझे इसके अलावा कुछ भी नहीं मालूम कि वह सुबह दूध लेने गए थे। सुबह सुबह को हताश बॉन्ड फिर मोटरसाइकिल पर सवार होकर शहर के चक्कर लगाने लगा। कू ओह, मुझे भूख लगी है। ओह, तुझे भूख लगी है तो चल पहले किसी होटल में चलकर पेट पूजा ही करते हैं। शीघ्र ही बॉन्ड ने मोटरसाइकिल एक होटल के कंपाउंड में ले जाकर खड़ी कर दी। लो आ गया होटल, चल भाई उतर नीचे। फिर दोनों होटल के भीतर घुसने वाले थे कि मनमौजी होटल से बाहर निकलते दो व्यक्तियों में से एक पर बुरी तरह गुर्राने लगा। गुर्र भों भों, अरे भों भों, अरे इस कुत्ते को एक तरफ हटाओ, जल्दी करो वरना यह हमें काट खाएगा। मनमौजी, यह क्या असभ्यता है, यहाँ तुम आदमियों को काटने नहीं खाना खाने आए हो। भों भों। परंतु जब मनमौजी चुप नहीं हुआ तो बॉन्ड ने उसे डपट दिया। भों भों, मैं कहता हूँ चुप हो जा वरना मैं तेरी गर्दन दबा दूँगा। परंतु मनमौजी ने अब भी भौंकना बंद नहीं किया। ओह ओहो, पता नहीं आज इसे क्या हो गया, आप लोग जल्दी से निकल जाइए। ठीक है, परंतु तुम इसे पकड़ पकड़े ही रहना। वे लोग जल्दी से एक तरफ अपनी एक तरफ खड़ी अपनी कार की तरफ बढ़े, परंतु तभी मनमौजी भी अपने आप को बॉन्ड की गिरफ्त से छुड़ाकर उन लोगों के पीछे दौड़ पड़ा। भों भों, मैं कहता हूँ मनमौजी रुक जाओ। अरे बाप रे, यह फिर आ गया। उन दोनों में से एक व्यक्ति लंबी छलांग लगाकर अपनी कार के भीतर पहुँच गया। जल्दी राका, जल्दी से आओ। भों भों। दूसरा व्यक्ति भी किसी तरह मनमौजी से पिंड छुड़ाकर कार के भीतर पहुँचने में सफल हो गया और अगले ही पल कार स्टार्ट होकर बाहर की ओर दौड़ पड़ी, परंतु मनमौजी अब भी भौंकता हुआ कार के पीछे लगा था। भों भों, बस बस चेले, अब रुक जाओ, बहुत हो चुका यह तमाशा। परंतु मनमौजी ने इस बार भी बॉन्ड का कहा नहीं माना। अरे वह तो कार के पीछे भागा जा रहा है, आखिर आज क्या हो गया उसे।
तभी बॉन्ड के दिमाग में एक बात बड़ी तेज़ी से क्रोधी। राका यानी आर, यह अक्षर तो उस रुमाल में गढ़ा हुआ था जो मुझे उस टूटे फूटे मकान के बाहर पड़ा मिला था, जहाँ मोटू का अपहरण हुआ था और मनमौजी उन दोनों में से जिसके ऊपर भौंका था उसके साथी ने उसे राका कहकर ही संबोधित किया था। कहीं यह व्यक्ति, ओ माय गॉड, ज़रूर वही उस रुमाल का मालिक होगा और मनमौजी ने उसे पहचान लिया है। बॉन्ड तुरंत अपनी मोटरसाइकिल की ओर लपका। यदि वह व्यक्ति हाथ से निकल गया तो सब गड़बड़ हो जाएगा। अगले ही पल बॉन्ड को मोटरसाइकिल भी उस कार के पीछे जा रही थी। भों भों, मनमौजी पीछा मत छोड़ना। राका, वो कमबख्त कुत्ता तो हमारा पीछा छोड़ने का नाम ही नहीं ले रहा है और वह हमारे पीछे पड़ा पड़ भी तुम्हारी ही कारण है। यही बात तो मेरी भी समझ में नहीं आ रही कि वह अचानक मेरे ही पीछे क्यों पड़ गया। आज से पहले तो मेरा कभी उससे आमना सामना भी नहीं हुआ। वह तो मन मन मान ना मान मैं तेरा मेहमान की तरह बन बैठा है। वह तो ठीक है, लेकिन अब यह सोच कि उस कुत्ते से पीछा कैसे छुड़ाया जाए। कहते कहते वह चौंका। अरे, अब तो कुत्ते के साथ साथ उसका मालिक भी हमारा पीछा कर रहा है। टोनी, कहीं उन्हें हम पर शक तो नहीं हो गया है? शक होता तो वह व्यक्ति होटल में ही हमसे उलझ गया होता। मुझे तो यह सब विचित्र संयोग ही लगता है। तुम यह बताओ कि यह क्या मैं गाड़ी अड्डे की ओर ले चलूं? नहीं, ऐसी मूर्खता हरगिज मत करो, मत कर बैठना। यदि हम उन्हें पीछे लगाए वहाँ पहुँच गए तो बोस हमें ज़िंदा ज़मीन में दफन कर देगा। फिर भौं भौं। तुम ऐसा करो, गाड़ी शहर से बाहर की ओर ले चलो। वहीं कहीं मौका देखकर या तो इन दोनों से पीछा छुड़ा लेंगे या फिर इनसे निपट ही लेंगे। ठीक है। फिर टोनी ने गाड़ी शहर से बाहर जाने वाले रास्ते पर घुमा दी। ओह, यह लोग तो शहर से बाहर जा रहे हैं। ज़रूर उन्होंने मुझसे निपटने की योजना बना ली होगी। मुझे मनमौजी को भी होशियार कर देना चाहिए। बॉन्ड ने मोटरसाइकिल के हैंडल के ऊपर लगे एक बटन को दबाया और स्पीड बढ़ा दी। धूं धूं। शीघ्र ही वह मनमौजी के करीब पहुँच गया। सावधान मनमौजी, वे लोग शायद हमसे निपटने की योजना बना चुके हैं। मनमौजी ने भौंककर बॉन्ड के ऊपर दे दिया उत्तर दिया। गुड, मैं भी सावधान हूँ। बस ध्यान रहे कि यह दोनों किसी हाल में हाथ से नहीं निकलने चाहिए। शीघ्र ही आगे वाली कार शहर से बाहर निकल एक सुनसान मार्ग पर पहुँच गई थी। कमबख्त अभी भी पीछे लगे हैं। बस तुम कार की रफ्तार धीमी कर लो, बाकी काम मैं निपटा देता हूँ। कहने के साथ ही राका ने अपनी जेब से रिवॉल्वर निकाल लिया। तो क्या तुम उन्हें ख़त्म कर दोगे? हाँ, इसके अलावा कोई दूसरा उपाय नहीं है। फिर इस सुनसान सड़क पर हमें कोई देखने वाला भी तो नहीं है। उधर कार की रफ्तार धीमी हो रही है। इसका मतलब है कि अब वे लोग कांड करने ही वाले हैं। फिर बॉन्ड मनमौजी को सावधान कर, करने ही जा रहा था कि तभी ढाई ढाई ओह। परंतु बॉन्ड और मनमौजी दोनों का ही भाग्य अच्छा था वे जो वे बच गए। फिर उससे पहले कि उन पर दोबारा फायरिंग होती, बॉन्ड ने बड़ी फुर्ती से अपनी जेब से रिवॉल्वर निकाल कर कार पर फायर झोंक मारा। ढाई ढाई ओह, उस छोकरे के पास भी रिवॉल्वर है, स्पीड बढ़ाओ, जल्दी करो। तुरंत ही कार की स्पीड बढ़ गई। वे तो भागने लगे। मनमौजी तुम भी अब मेरी गाड़ी पर आ जाओ, बेकार ही थकने को थकने की कोई ज़रूरत नहीं। तुरंत ही मनमौजी ने एक छलांग लगाई और पिछली सीट पर पहुँच गया। अगले ही पल बॉन्ड ने भी अपनी मोटरसाइकिल की स्पीड बढ़ा दी। कुछ देर तक दोनों गाड़ी आगे पीछे दौड़ती रही, फिर कार से फायरिंग हुई, परंतु बॉन्ड सतर्क था। वह मोटरसाइकिल को लेकर <clears throat> motorcycle को लहरा देकर समय को और मनमौजी को बचा गया। बस बेटा, बहुत हो लिया आँख मिचौली, अब मैं इस नाटक पर पर पर्दा गिरा ही देता हूँ। फिर बॉन्ड ने कार के पिछले टायर पर निशाना साधकर फायरिंग किया। ढाई। फिर दूसरे टायर का निशाना साधा और ट्रिगर दबा दिया। गजब का निशाना था उसका, कार के दोनों पिछले टायर एक साथ भ्रष्ट हो गए। फटाक फटाक, अरे ओ माई गॉड, अरे गाड़ी संभालो वरना उलट जाएगी। राका के साथी ने तुरंत ब्रेक लगा दिया। भाग निकलो, ची ची। परंतु जैसे ही दोनों कार से बाहर निकले, खबरदार भागने की कोशिश की तो दोनों की खोपड़ियाँ में रोशनदान बना दूँगा। गुर्र गुर्र। ओह, आखिर फंस ही गए। का क्या चाहते हो तुम हमसे? तुम्हारा नाम और पता और अपने साथी मोटू का सिर्फ पता। तुम्हारा साथी? हाँ, वही जिसका अगुआ तुमने चंदन नगर रोड पर बने टूटे मकान टूटे फूटे मकान से किया था। क्या? लेकिन तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि उसका अगुआ हमने किया है? हमने तो आज से पहले तुम्हें देखा तक नहीं। देखा तो मैंने भी तुम्हें पहले कभी नहीं था प्यारे, परंतु मनमौजी को तुम्हारी यानी राका की गंध जरूर पहले ही पहले मिल मिल गई थी, और वे भी इस रुमाल के जरिए। यह उसी यह और वो भी इस रुमाल के जरिए। यह मुझे उसी मकान में मिला जहाँ से तुमने मोटू का अपहरण किया था। ओह, यह रुमाल तो मेरा है। हम्म, तो यह चक्कर है। जरूर तुम्हारा ही होगा प्यारे, लेकिन अब तो तुम दोनों ही हमारे हो, इसीलिए इसीलिए यदि तुम दोनों अपनी भलाई चाहते हो तो चुपचाप मेरे प्रश्नों का उत्तर दे दो। क्या पूछना चाहते हो पूछो। क्या पूछना चाहते हो तुम? सिर्फ यह बात बता दो कि तुम लोग कौन हो, कहाँ रहते हो, मोटू कहाँ है और तुमने उसका अपहरण क्यों किया? नहीं नहीं, हम तुम्हारे इन प्रश्नों का उत्तर नहीं दे सकते। तो चलो फिर तुम दोनों मरने के लिए तैयार हो जाओ, क्योंकि मेरे पास गंवाने के लिए फालतू वक्त नहीं है। नहीं नहीं, हमें मत मारो गुर्र, मैं, मैं तुम्हारे सारे प्रश्नों का उत्तर देने को तैयार हूँ। गुड। टोनी, जानते हो तुम क्या कर, क्या करने जा रहे हो? जानता हूँ, लेकिन मुझे अपनी जान प्यारी है, ना कि बॉस की गुलामी।
परंतु यदि तुमने उसे सब कुछ बता भी दिया तो भी तुम ज़िंदा नहीं बचोगे, क्योंकि बॉस तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ेगा। बॉस के पास अब जाएँगे, जाएगा ही कौन? मैं तो यहाँ से सीधा पुलिस स्टेशन जाऊँगा। ओह, शाबाश शाबाश टोनी, तुम मुझे सब कुछ बता दो, उसके बाद मैं तुम्हें पुलिस स्टेशन तक सुरक्षित पहुँचा जाऊँ, आऊँगा। ठीक है। सुनो, तुम्हारा साथी मोटू, ग्रीन रोड कोठी नंबर, बस इतनी, बस टोनी इतना ही कह पाया था कि एक कार फराटे से उनके निकट से गुजरी और ढाए ढाए आई हैं, ओह गुर्र। इससे पहले कि बॉन्ड कुछ समझ पाता, उस कार से हुई फायरिंग ने राका और टोनी को वहीं ढेर कर दिया। मनमोजी, तुम उस कार का पीछा करो, जल्दी। मनमोजी तुरंत उस कार के पीछे दौड़ पड़ा। मनमोजी के नज़रों से ओझल हो जाने के बाद बॉन्ड ने बारी बारी से उन दोनों का नब्ज टटोली। उफ, दोनों ही अल्लाह को प्यारे हो गए, यानी मोटू तक पहुँचने का मार्ग एक बार फिर बंद हो गया है। शीघ्र ही मनमोजी भी वापस लौट आया। तू आ गया मनमोजी? शाबाश, जल्दी से बता वे लोग कहाँ गए? कू कू। ओह ओह, तू भी उनका पीछा करने में असफल रहा? कू कू। हम्म, समझ गया। उन्होंने तुझे भी खत्म करने की कोशिश की थी, यानी हमारी सारी मेहनत पर पानी फिर गया। चल यार, कहीं से पुलिस को फ़ोन कर दें, अब इन लाशों के पास रुकने का कोई फ़ायदा नहीं है। तभी बॉन्ड के मस्तिष्क में एक विचार क्रोधा। क्यों ना इनकी तलाशी लेकर देखूँ, हो सकता है कोई काम की चीज़ हाथ लग जाए। और बॉन्ड पलटकर उन दोनों की तथा तलाशी लेने में जुट गया। तलाशी लेने पर बॉन्ड को एक चीज़ ने चौंकाया, दो मुरझाए गुलाब के फूल। यह दोनों फूल इन दोनों की जेब से मिले हैं, ज़रूर इनमें कोई भेद होगा। इस किस्म के लोग इन्हें बेकार में जेब में रखकर नहीं घूम सकते। कुछ सोचकर बॉन्ड ने उन फूलों को मनमोजी के आगे कर दिया। ले मनमोजी, तू इन्हें सूंघकर बता कि क्या रहस्य छिपा है इनमें। कू कू। मनमोजी ने एक बार उन्हें सूंघा, फिर उन्हें चॉकलेट की तरह चबा गया। अबे अबे, यह क्या कर रहा है तू? चल बाहर निकाल मुँह से इन्हें। परंतु तब तक मनमोजी उन फूलों को पेट के भीतर पहुँचा चुका था। अबे सत्यानाश हो तेरा, एक फूल, एक सूत्र हाथ लगा था, उसे भी तू खा गया। अबे तुझे अगर इतनी ही ज़ोर की भूख लगी थी तो बता दिया होता, तुझे पहले ही होटल होटल ही खाना खिला लाता। कुकू, अब कुकू मत करो और चल यहाँ से।
शीघ्र ही बॉन्ड मनमौजी के साथ लेकर एक पब्लिक बूथ पर पहुँचा। वहाँ से उसने इंस्पेक्टर पटाखा सिंह को फ़ोन करके सारी स्थिति बता दी। ठीक है अंकल, आप जल्दी से उन लाशों के पास पहुंचिए, मैं ग्रीन रोड की खाक छानने जा रहा हूँ। ठीक है। संपर्क भंग कर बॉन्ड मनमौजी के साथ मोटरसाइकिल पर सवार होकर ग्रीन रोड की ओर चल पड़ा। चले हम ग्रीन रोड तो जा रहे हैं, लेकिन वहाँ पूछताछ किससे करेंगे? टोनी के बॉस का अता पता तो हमें मालूम ही नहीं है। कुकू, क्या कहा तुम्हें मालूम है? ठीक है बेटा, कर ले तू अब तू भी अपने गुरु के साथ मजाक। मेरे बुरे दिन जो चल रहे हैं। फिर शीघ्र ही वह मनमौजी के साथ एक एक कर ग्रीन रोड पर बनी तमाम कोठियों के भीतर झांकता फिर रहा था। रात हो, होने को आई, लेकिन Crookbond के हाथ कोई सफलता नहीं लगी। फिर वह वापस जाने से की सोच ही रहा था कि तभी मनमौजी को एक कोठी के भीतर प्रवेश करते एक व्यक्ति पर भौंकते देखकर वह चौंक उठा। भौं भौं, अरे यह फिर क्या भूत सवार हो गया मनमौजी के सिर पर। ए मनमौजी, चुप कर, चल यहाँ से। भौं भौं। परंतु बॉन्ड के लाख मना करने पर भी मनमौजी ने उस व्यक्ति पर भौंकना बंद नहीं किया। अबे अबे मार खिलवाएगा क्या, चल यहाँ से। भौं भौं। ए मिस्टर, यदि कुत्ते पालने का इतना शौक है तो उसके मुंह पर पट्टा भी बांध कर रखा करो, ताकि वह किसी शरीफ आदमी पर भौंकने की हिम्मत ना कर सके। इस समय मैं जल्दी में हूँ, वरना मैं इसे इसी वक्त शूट कर देता। Sorry mister. वह व्यक्ति वह व्यक्ति कंधे उचकाकर कोठी के भीतर चल गया। अबे मनमौजी के बच्चे, तेरा यह पागलपन नहीं गया तो किसी दिन अपने साथ साथ मुझे भी गोली मरवा देगा। अबे चल यहाँ से। गुर्र। मनमौजी को भयंकर गुर्राहट सुनकर बॉन्ड की बुरी तरह चौंक उठा। उसे अचानक अचानक ही भीतर जाने वाले व्यक्ति के कोट का कॉलर ध्यान आया, जिस पर गुलाब का फूल लगा था। ओह, इस व्यक्ति के कोट में बिल्कुल वैसा ही गुलाब का फूल लगा लगा था जैसा मुझे टोनी और राका की जेब से मिला था। तो क्या मनमौजी इस कारण उस पर गुर्रा रहा था? जरूर यही बात होगी। इसका मतलब यह हुआ कि उस व्यक्ति का कुछ न कुछ संबंध टोनी और राका से अवश्य है और यह लोग अवश्य ही एक दूसरे की पहचान के लिए इन फूलों का इस्तेमाल करते हैं। मुझे किसी को मुझे इसी कोठी के भीतर चलकर खोजबीन करनी चाहिए। अंदर माली व कुछ घरेलू नौकर की नज़र मुझ पर मुझ पर और मनमौजी पर ही जमी है। कहीं और से कोठी में कोठी के भीतर प्रवेश करना होगा। अतः बॉन्ड कोठी का एक चक्कर लगाकर मनमौजी के साथ कोठी के पिछवाड़े पहुंच गया। हाँ, भीतर घुसने के लिए यह जगह ठीक होगी। चलिए दोस्तों, इस Comics का पहला भाग यहाँ समाप्त करते हैं। मिलते हैं इसके दूसरे भाग में। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो प्लीज़ सब्सक्राइब करते हैं। चलिए मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद विदा।